लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था काईदा नमबर 7 के बारे में जो है दो पेश के बारे में और आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे काईदा नमबर 8 जो है खड़ा जबर के बारे में ये एक नया सबक है खड़ा जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश जिस हरूप पर भी खड़ा जबर लग जाता है उसको थोड़ा खीच कर पढ़ा जाता है खड़ा जबर अलिफ की जगा पर होता है जैसे कि अगर हम किसी हरूप को अलिफ से मिला करके पढ़े तो उसको थोड़ा खीचा जाता है तो सेम अगर किसी रूप पर एक खड़ा जबर आ जाता है तो उसको भी थोड़ा खीच कर पढ़ा जाता है जैसे कि हमजा खड़ा जबर आ बा खड़ा जबर बा ता खड़ा जबर ता सा खड़ा जबर सा जीम खड़ा ज़ा हा खड़ा जबर हा खा खड़ जबर खा, दल खड़ जबर द, जल खड़ जबर ज़, रा खड़ जबर रा, ज़ खड़ जबर ज़, सीन खड़ जबर स, शीन खड़ जबर श, साथ खड़ जबर स, ज़ खड़ जबर ज़, ता खड़ जबर ज़, ज़ खड़ जबर ज़, ज़ खड़ जबर ज़, आइन खड़ा जबर आ, गईन खड़ा जबर गा, वा खड़ा जबर फा, आफ खड़ा जबर का, काफ खड़ा जबर का, लाम खड़ा जबर ला, मीम खड़ा जबर मा, नून खड़ा जबर ना, वाउ खड़ा जबर वा, हा खड़ा जबर हा, या खड़ा जबर या अब यहाँ पर देखी बताया गया है कि चाहे आप किसी हुरूफ को अलिव के साथ मिला करके पढ़ें या आप किसी हुरूफ पर खड़ा जबर लगा करके पढ़ें दोनों ही सूर्तों में आवाज सेम निकलेगी थोड़ा आपको खीचना पड़ेगा जैसे की या खड़ा जबर ला या खड़ा जबर या या अलिव जबर या यहाँ पर आपको इस काईदे नमबर एट में एक चीज़ समझ लेनी है कि जिस हुरूफ पर भी खड़ा जबर आता है उसको थोड़ा खीच कर पढ़ा जाता है और अगर आप किसी खड़ूफ को अलिव के साथ मिला करके पढ़ेंगे तब भी उसको खेच कर पढ़ा जाता है जैसे की काफ अलिव जबर का लाम जबर ला काल तो यहाँ पर इसको तीन तरीके से लिखा गया है लेकिन आवास सेम निकले गी जैसे की काफ अलिव जबर का लाम जबर ला काल और यहाँ पर खड़ा जबर लगा कर इसको लिखा गया है काफ खड़ा जबर का लाम जबर ला काल मीम अलिव जबर मा लाम जबर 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 मीम जबर मा आदम हम्जा खड़ जबर आ मीम जबर मा नून जबर ना आमन काफजेर की ता अली जबर ता बापेश बू किताबू काफजेर की ता खड़ जबर ता बापेश बू किताबू सीन बापेश सुब हा खड़ जबर हा नून जबर ना काफजेर का सुबहान का सीन जबर सा मीम खड़ जबर मा वाउ खड़ जबर वा ता दो जबर तिन समा वा तिन काफजेर का लाम जबर ली मीम खड़ जबर मा ता दो जबर तिन कली मा तिन इसको आपको ऐसे बिल्कुल नहीं बढ़ना है काली मातिन काफी सारे बच्चेस में कन्फियूज हो जाते हैं और इसको खीच कर पढ़ते हैं लेकिन जिस हुरुफ पर भी जबर लगा हुआ हो उसे आपको खीचना नहीं है जिस हुरुफ के साथ अलिफ को मिला करके लिखा गया है या खड़ा जबर लगाया गया है सिर्फ उसी को आप खीच कर पढ़ेंगे सारे काइदे वही हैं जो पीछे हमने पढ़े हैं कुछ भी नया नहीं है जसे कि यहाँ पर जबर यहाँ पर जेर और यहाँ पर जजम चाटायाकुम यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि जब खड़ा जबर हो और उसके बाद वाओ आ जाए और वाओ पर कोई हरकत ना हो तो फिर उस वाओ को नहीं पढ़ा जाता है तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर आप एक चीज़ देखिए अगर अलिफ के बाद जज़म आती है तो फिर उस अलिफ को नहीं पढ़ा जाता है जैसे कि यहाँ पर तो यह है काईदा नमबर एट और इसमें आपको सिर्फ दो चीज़े समझनी है पहली तो यह कि जिस हरूफ पर भी खड़ा जबर लग जाएगा उसको थोड़ा खीच कर पढ़ा जाएगा जैसे कि बाख खड़ा जबर बाख और दूसरी चीज़ आपको यहाँ पर यह समझनी है कि जिस हरूफ के साथ भी अलिफ आएगा उस हरूफ को थोड़ा खीच कर पढ़ा जाएगा जैसे कि तो इस काइदे की आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि यह पहलों के मकाबले थोड़ा मुश्किल रहेगा लेकिन अगर आपने इसकी बिल्कुल जैसे मैंने बताया है वैसे ही प्रैक्टिस कर ली तो यह आपके लिए मुश्किल नहीं रहेगा और आप दो-तीन दिन के अंदर अंदर इसको बहुत अच्छी तरीके से याद कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे गायदा नमबर नाइन जो है खड़ा जेर के बारे में